पाँच हजार सुनहरे गाने और अमीन सयानी की पूरी गीतमाला से भरा एक तोहफा, सारेगामा कारवां। पॉल और रिमी पॉल के ऑफिस कैबिन में बुरी तरह से झगड़ रहे थे। दरअसल पॉल और रिमी पिछले दो साल से रिलेशनशिप में थे। रिमी इस रिश्ते को आगे लेकर जाना चाहती थी पॉल के साथ और वक्त भी गुजारना चाहती थी, पर पॉल पॉल शादीशुदा था। दस साल पहले पॉल और जेन की शादी हुई। शादी के तीन साल बाद एक दिन पॉल ने गाड़ी चलाते हुए लापरवाही से एक टर्न लिया और पॉल की इस लापरवाही की कीमत चुकाई जेन ने, जिसकी इस एक्सीडेंट में दोनों आंखें चली गईं। एक्सीडेंट के बाद से पॉल और जेन की जिंदगी पूरी तरह से बदल गई। पॉल को इस बात का गिल्ट था कि गलती उसकी थी, इसीलिए उसने जेन के कंफर्ट के लिए नौकरों और चीजों की लाइन लगा दी। जेन की देखभाल अच्छे से होती थी। जेन के पास उसकी ज़रूरत का हर सामान था, बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा ही सामान था। अगर किसी चीज़ की कमी थी तो पॉल की। पॉल और जेन के बीच दूरियां आती गईं क्योंकि वो दोनों एक साथ वक्त ही नहीं गुजार पाते थे। वो डिनर करने जाएं तो साथ में एक हेल्पर जाती थी जेन को खाना खिलाने के लिए। वो वेकेशन पर जाएं तो हेल्पर्स की एक टीम जाती थी जेन का हर काम करने के लिए। पॉल की जिंदगी में एक खालीपन सा आ गया था जो रिमी के आने के बाद मानो भर गया। पर पॉल रिमी को पूरी तरह से नहीं अपना सकता था। पॉल ने रिमी को समझाया कि वो जेन को ऐसी हालत में कैसे डिवोर्स दे सकता है, स्पेशली जब उसकी इस हालत का जिम्मेदार वो खुद है। पॉल ने अगर जेन को छोड़ दिया तो वो कभी अपने आप से नजरें नहीं मिला पाएगा। रिमी का कहना था कि वो एक बार इस बात को शायद फिर भी एक्सेप्ट कर ले कि वो इस रिश्ते में नहीं बन सकते, पर उसे पॉल का और वक्त चाहिए था। पॉल ने रिमी को बहुत समझाया, पर जब रिमी नहीं मानी तो पॉल ने उसे एक प्रॉमिस किया। उसने कहा कि हर साल पॉल रिमी के साथ एक महीने की वेकेशन पर जाएगा किसी और देश में, जहां वो और रिमी साथ रहेंगे, बातें करेंगे, वो हर चीज साथ करेंगे जो वो यहां एज अ कपल नहीं कर सकते। जेन से कहा जाएगा कि वो काम के सिलसिले में जा रहा है। रिमी मान गई। अगले हफ्ते पॉल ने जेन से कहा कि वो जरूरी काम से बाहर जा रहा है और जल्द से जल्द वापस आने की कोशिश करेगा। पॉल एक फिल्म प्रोडक्शन कंपनी का मालिक था और इस टाइम के सबसे बड़े सुपरस्टार रिक्वी के साथ एक फिल्म शूट कर रहा था। शूट यहीं इसी शहर में चल रही थी। क्योंकि जेन पॉल के साथ कंपनी की मालिक भी थी, तो पॉल ने जेन से रिक्वेस्ट की कि वो एक दो बार सेट पर चली जाए ताकि अगर कोई इशू हो, कोई डिसीजन लेना हो तो वो पॉल के बिहाफ पर ले सके।
पॉल और रिमी अगले एक महीने अपनी दुनिया में खोए रहे। लकीली पॉल को ना तो काम के सिलसिले में और ना ही जेन से कोई कॉल्स आए और उनकी वेकेशन बिना किसी झगड़े आराम से कटी। वापस लौटते वक्त दोनों को इस बात का गम था कि वो एक साथ एक घर में नहीं बल्कि अलग अलग घरों में लौटेंगे, पर वो इस बारे में कुछ भी नहीं कर सकते थे। पॉल जब अपने घर में घुसा तो जेन सामने खड़ी उसका वेट कर रही थी। पॉल ने घर के सर्वेंट्स को आवाज दी तो जेन ने कहा, आज कोई नहीं है, मैंने सबको छुट्टी दी है। पॉल ने कहा, क्यों? जेन ने कहा, क्योंकि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। पॉल ने कहा, हाँ बोलो। जेन ने कहा, मुझे पता है कि तुम्हारी ये ट्रिप बिजनेस ट्रिप नहीं थी। तुम्हारे जाने के कुछ दिन बाद कई ऐसी चीज़ें हुई जिससे मुझे सब कुछ समझ में आ गया। पॉल ने गुस्से में उसे जवाब दिया, हाँ मैं रिमी के साथ गया था क्योंकि I like her, और मैं करता भी क्या, मैं उसके साथ नहीं रह सकता क्योंकि मैं एक अंधी को कैसे डिवोर्स दे दूं, जमाना क्या कहेगा। जेन ने कहा, मुझे पता था, पता था कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते, मुझ पर तरस खाते हो, और मैं इस फीलिंग की वजह से पूरी तरह से टूट चुकी थी। पर तभी मुझे एक सहारा मिला, एक ऐसा इंसान जो मुझे बेचारी अंधी नहीं समझता, मुझसे प्यार करता है। वो भी मेरे लिए नौकरों की लाइन लगा सकता है, पर मेरे साथ वक्त बिताने के लिए वो खुद मेरी मेरे हर काम में हेल्प करता है, मुझे अपने हाथों से खाना खिलाता है। पॉल, तुमने एक्सीडेंट के बाद मुझे लीगली नहीं छोड़ा, पर इमोशनली छोड़ दिया, बिल्कुल अकेला कर दिया। मैं ऐसे अकेले नहीं रह सकती, तुम्हारे साथ नहीं, इसीलिए मैं तुम्हें डिवोर्स दे रही हूं। पॉल शॉक्ड था। उसने गुस्से में कहा, अच्छा मैं भी तो जानूं कौन है वो महान आत्मा। इतने में अंदर से पॉल की मूवी का हीरो सुपरस्टार रिक्वी वहां आया और जेन का हाथ पकड़ते हुए कहा, it's me. मैं जेन से सेट पर मिला जब वो तुम्हारी जगह काम संभालने के लिए आती थी। I am sorry Paul, पर मैं एक्चुअली जेन से प्यार करता हूं और उससे शादी करना चाहता हूं। हमें तुमसे कुछ नहीं चाहिए, बस हम चाहते हैं कि तुम्हारा डिवोर्स और हमारी शादी शांति से हो जाए, बिना किसी झगड़े या गड़बड़ के। कुछ दिनों बाद पॉल ने जेन को तो डिवोर्स दे दिया, पर यह बात कि जेन को उसने इमोशनली कितना हर्ट किया है उसके दिल में बैठ गई, जिसकी वजह से वो जेन के जाने के बाद भी कभी रिमी से शादी नहीं कर पाया।
रिमी इस बात से अपसेट होकर उसे और उस देश को छोड़ के चली गई और पॉल हमेशा हमेशा के लिए अकेला रह गया।
Tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम। tujhe dekha to ye jana sanam. tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम। tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम।
tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम।
tujhe dekha to ye jana sanam.
ला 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 ला। आंखें मेरी सपने तेरे, दिल मेरा यादें तेरे।
ओ मेरा है क्या सब कुछ तेरा, जा तेरी सांसें तेरी।
मेरी आंखों में आंसू तेरे आ गए, मुस्कुराने लगे सारे गम।
tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम।
अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम।
tujhe dekha to ye jana sanam.
ये दिल कहीं लगता नहीं, क्या कहूँ मैं क्या करूँ।
हाँ तू सामने बैठी रहे, मैं तुझे देखा करूं।
तूने आवाज दी देख मैं आ गई, प्यार से है बड़ी क्या कसम।
tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम।
tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम।
अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम।
तेरी बाहों में मर जाए हम।